बच्चों आज मैं आप लोग को एक मज़ेदार कहानी सुनाती हूँ क्या कौन सी कहानी है वो उट और गीदर की कहानी बहुत पुरानी बात है बच्चों एक जंगल में दो पक्के दोस्त रहते थे एक था गीदर और दूसरा था उट गीदर काफी चालाग था और उट सीधा साग ये दोनों दोस्त घंटो नदी के पास बैठ कर अपना सुख दुख बाटते थे दिन गुजरते गए और उनकी दोस्ती गहरी होती गई एक दिन किसी ने गीदर को बताया कि पास के खेत में पके हुए तरबूज है यह सुनते ही गीदर का मन ललच गया लेकिन वो खेत नदी पार था अब नदी को पार करके खेत तक पहुँचना उसके लिए मुस्किल था इसलिए वो नदी पार करने की तरकीब सोचने लगा सोचते सोचते वो उट के पास चला गया उट ने दिन के समय गीदर को देख कर पूछा मित्र तुम यहां कैसे हम तो साम को नदी किनारे मिलने वाले थे तब गीदर ने बड़ी ही चलाकी से कहा देखो मित्र पास के ही खेत में पके तर्बूज है मैंने सुना है तर्बूज बहुत मीठे हैं तुम उन्हें खाकर खुस हो जाओगे इसलिए तुम्हें बताने चला आया उट को तर्बूज काफी पसंद था वो बोला वाँ मैं अभी उस गाउं में जाता हूँ मैंने बहुत समय से तर्बूज नहीं खाये हैं उट जल्दी जल्दी नदी पार करके खेत जाने की तयारी करने लगा तभी गीदर ने कहा दोस्त तर्बूज मुझे भी अच्छे लगते हैं लेकिन मुझे तैरना नहीं आता है तुम तर्बूज खा लोगे तो मुझे लगेगा कि मैंने भी खा लिए तभी उट बोला तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें अपनी पीट पर बठा कर नदी पर करवाऊंगा फिर साथ में मिलकर तर्बूज खाएंगे उट ने जैसा कहा था वैसा ही किया खेत में पहुँच कर गीदर ने मन भर कर तर्बूज खाए और खुस हो गया खुसी के मारे वो जोर जोर से आवाजे निकालने लगा तभी उट ने कहा तुम सोर मत मचाओ लेकिन वो माना नहीं गीदर की आवाज सुनकर किसान डंडे लेकर खेत के पास आ गए गीदर चलाग था इसलिए जल्दी से पेड के पीछे चिप गया उट का सरीर बड़ा था इसलिए वो छुप नहीं पाया किसान ने गुस्से के मारे उसे बहुत मारा किसी तरह अपनी जान बचाते हुए उट खेत के बाहर निकला तभी पेड के पीछे छुपा गीदर बाहर आ गया गीदर को देखकर उट ने गुस्से से पूछा तुम क्यों इस तरह चिला रहे थे गीदर ने कहा कि मुझे खाने के बाद चिलाने की आदत है तभी मेरा खाना पस्ता है इस जवाब को सुनकर उट को और गुस्सा आ गया फिर भी वो चुप चाप नदी की ओर बढ़ने लगा नदी के पास पहुँचकर उसने अपनी पीछ पर गीदर को बिठा लिया इधर उट को मार पढ़ने से मन ही मन गीदर बहुत ही फूस हो रहा था उधर नदी के बीच में पहुँचकर उटने नदी में डूपकी लगानी शुरू कर दी गीदर डर गया और बोलने लगा यह क्या कर रहे हो गुस्से से उटने का मुझे कुछ खाने के बाद उसे हजम करने के लिए नदी में डूपकी मानी परती है गीदर को समझ आ गया कि उट उसके लिए किये का बदला ले रहा है बहुत मुस्किल से गीदर पानी से अपनी जान बचा कर नदी की किनारे पहुचा उस दिन के बाद से गीदर ने कभी भी उट को परिशान करने की हिमत नहीं की कहानी से सीख उट और गीदर की कहानी से यह सीख मिलती है कि चलाकी नहीं करनी चाहिए अपनी करनी खुद पर भारी पर सकती है जो जैसा करता है उसे वैसा ही बहना पड़ता है